नमस्कार दोस्तों, आपने हमसे kitchen के बारे में बहुत सारे सवाल किए, तो इन सवालों को ध्यान में रखते हुए हम एक पूरी सीरीज़ बना रहे हैं जिसमें आप आपका kitchen आसानी से डिज़ाइन कर पाएंगे। इसे चालू करते हैं पहले Civil work of kitchen से। Civil work चालू करने के पहले सबसे पहले हमारे जहन में ये सवाल आता है कि लेआउट कैसे हो kitchen का, तो पूछते हैं प्रवीण जी से। हेलो प्रवीण।
हाय।
तो सबसे पहला सवाल यही है कि लेआउट कैसे हो, काउंटर हम कैसे ले करें।
सो platform स्टाइल जो है वो कई तरह के होते हैं, जैसे parallel platform, linear platform, L shape platform, C या यू शेप प्लेटफॉर्म्स। तो इसी में ही बहुत सारे लोग जो हैं वो कंफ्यूज होते हैं। तो आइडियल सिनेरियो कैसा है कि पहले आप तो ये जज करें कि आपका एंट्रेंस कैसा है kitchen का और विंडो कहाँ प्लेस्ड है। दूसरा आपको फैक्टर ध्यान में रखना है कि आपका लेआउट कैसा है, मतलब शेप कैसा है आपका kitchen का, जैसे स्क्वायर है या रेक्टेंगल है। ये जज करने के बाद डिसाइड करना आसान हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर हमारा kitchen का एंट्रेंस के दोनों तरफ इक्वल स्पेस है और सामने ही विंडो है या ड्राई बालकनी का एंट्रेंस है, तो parallel platform ही सबसे ज़्यादा प्रिसाइज रहेगा, क्योंकि एक तरफ वर्किंग platform हो गया, दूसरी तरफ जो है वो सर्विस platform या फिर नॉन वर्किंग platform हो गया। एंड इन केस अगर आपका स्क्वायर है लेआउट एंड आपका विंडो जो है वो आपको वहाँ पे जाके खड़े नहीं रहना है, वो ब्लॉक होगा तो चल जाएगा, सिर्फ रोशनी और वेंटिलेशन के लिए ही चाहिए, तो आप एल शेप में भी ले सकते हैं, क्योंकि एल शेप में सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि आपका विंडो कवर हो जाता है, आप वहाँ पे जाके खड़े नहीं रह सकते। सो उस केस में एल शेप भी काम आता है, बट एल शेप के खुद के प्रॉब्लम्स है, जैसे कॉर्नर यूटिलाइजेशन वगैरह। तो parallel platform I think works the best.
Okay, अभी आपने दो तरीके के platform बोले, एक सर्विस काउंटर रहता है और दूसरा वर्किंग काउंटर है, तो इनके एक्चुअल फ़र्क क्या है?
सो uh, जो मेन वर्किंग platform है उस पर आपका मेन चूल्हा रहेगा एंड उस पर uh, बहुत बार सिंक होता है या फिर नहीं भी होता है, बट uh, उसका जो साइज़ होता है कुल मिला के ज़्यादा बड़ा होता है, क्योंकि उस पर इक्विपमेंट्स आपको रखने होते हैं। एंड जो सर्विस platform है वो या ज़्यादातर या तो uh, खाना तैयार होने के बाद वहाँ पे रखा जाता है, या तो कोई को वर्कर या, या दो लेडीज़ है या फिर दो जन काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे थोड़ा बहुत वर्किंग कर सकते हैं, जैसे सब्जी काटना वगैरह, या फिर वापस डाइनिंग टेबल भी उससे अटैच होता है बहुत केसेस में ओपन kitchen में। तो सर्विस काउंटर यानी कि वहाँ पे जाकर रख दिया, फिर डाइनिंग टेबल पे डायरेक्ट सर्व कर सकते हैं उससे, और मेन काउंटर पे तो सारा वर्किंग होता है।
और ये आइलैंड platform क्या चीज़ है?
Island platform is basically a foreign concept, जहाँ पे आइलैंड ये जो वर्ड जो उसको डिस्क्राइब करता है कि वो सब किसी वॉल से जुड़ा हुआ नहीं है, वो फ्री फ्लोटिंग है, सिर्फ ज़मीन पे रखा जाता है उसको। एंड वो kitchen ऐसे जब आपके पास फ्लोर एरिया ज़्यादा है तो आप उसको चूज़ कर सकते हैं, उसको सब तरफ से एक्सेस करने के लिए। वो आप वर्किंग भी यूज़ कर सकते हैं, सर्विस भी यूज़ कर सकते हैं, या कंबाइंड यूज़ भी कर सकते हैं उसको।
तो ओपन kitchen प्लान में होता है वो यूज़?
यस, ओपन kitchen में आप उसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा भी लगता है वो।
अ, अभी सिंक के बारे में आप थोड़ा बताइए। सिंक के लिए तो plumbing पॉइंट लगेगा और एक्सटर्नल पॉइंट लगेगा, तो वो तो सिविल काम ध्यान रखते हुए करना ही पड़ेगा, वो तो चेंज नहीं कर पाएँगे।
हाँ, उसका सबसे पहला आपको डिसीजन ये लेना ही पड़ेगा कि आपका platform कहाँ आना है। platform कहाँ आने के बाद आपको सिंक का पोजीशन सेकंड मोस्ट प्रायोरिटी है। एक बार आपने वहाँ पे सेट कर दिया उसको बाद में हिला भी नहीं सकते और plumbing का काम है तो बहुत रिस्की है। पानी का काम तो कि एक बार सीपेज शुरू हो गया तो फिर उसको रिपेयर करना बहुत ही मुश्किल है। तो एक बार सेट कर दिया सही जगह पे, मोस्टली वर्किंग platform पे ही रख देंगे कोने में एक तरफ तो अच्छा है। और अगर आपका सर्विस platform पे रखते हैं तो उसका डेप्थ थोड़ा ज़्यादा लेना पड़ेगा आपको, क्योंकि बहुत छोटे सिंक लेके कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है।
आइडियल साइज ऑफ सर्विस और वर्किंग काउंटर क्या है? हाइट भी बताइए और विड्थ भी बताइए।
सो वर्किंग platform का जो है मिनिमम जो डेप्थ है वो 24 होना चाहिए एंड आप उसको मैक्सिमम 27 इंचेस तक ले सकते हो, क्योंकि इंडियन kitchen के केसेस में हम देखते हैं कि चूल्हा भी होता है कुकटॉप, उसके आगे कुछ चपाती वगैरह बनाने के लिए भी जगह लगती है हमें, तो उस केस में 27 इंच बहुत आइडियल होता है। अदरवाइज़ आपको लग रहा है कि आपको चपाती बनानी नहीं है, कुछ ज़्यादा नहीं, साइड में भी कर सकते हो, तो आप 24 इंचेस में आप काम चला सकते हो। जो डेप्थ ऑफ सर्विस platform है वो मिनिमम आप 16 से 18 इंच रख सकते हो, अगर उस पर बहुत ज़्यादा कुछ इक्विपमेंट नहीं रखना है तो। जस्ट सर्विस के लिए कुछ सामान रखने के लिए ही चाहिए, मिक्सर रखने के लिए ही चाहिए, तो उतना डेप्थ काफ़ी है। उसको मैक्सिमम आप 21 इंच तक या 24 इंच तक भी लेके जा सकते हो, अगर आपके पास बचा हुआ बैलेंस जो फ्लोर स्पेस है वो आइडियल है तो। और आपने हाइट पूछा, हाइट जो है वो 800 सौ एम एम या 32 इंचेस के आसपास it's very ideal. In fact ये स्टैंडर्ड्स ही कर दिया है ज़्यादातर लोगों ने कि उसको उतने ही जगह पे रखा जाए ताकि वो आइडियल है, मतलब ज़्यादा ऊपर भी नहीं है, ज़्यादा नीचे भी नहीं है, ज़्यादा झुकना भी नहीं पड़ रहा और ये भी नहीं करना पड़ रहा।
और इलेक्ट्रिकल पॉइंट्स क्या ध्यान में रखने हैं Civil work के पहले?
सो येस ऑब्वियसली क्योंकि kitchen में platform बनता है, टाइल्स लगती हैं, तो इलेक्ट्रिक पॉइंट्स भी फिक्स करने ज़रूरी हैं। uh, सबसे पहला तो मेन बोर्ड आप डिसाइड कीजिए कि मेन बोर्ड कहाँ होगा, क्योंकि एंट्रेंस करते ही लेफ़्ट या राइट में जो वॉल आपके पास uh, बची है उसके ऊपर आप मेन बोर्ड आपका डिसाइड कर लीजिए, जहाँ पे ज़्यादा कन्वीनियंट है आपको आते ही रूम में लाइट वगैरह पंखा चालू करने के लिए। उसके बाद अगर आपका कुकटॉप जो है अगर वो इलेक्ट्रिकल है तो उसको आपको एक पॉइंट देना पड़ेगा। अगर वो हॉब है यानी कि आप उसको अंदर डालने वाले हैं तो नीचे platform के नीचे की तरफ एक पंद्रह एम्पियर का पॉइंट लगेगा। उसके बाद मेन platform पे या सिंक के ऊपर आपको वाटर प्यूरीफायर एक्वागार्ड का एक पॉइंट लगेगा। मेन platform के कुकटॉप के जस्ट ऊपर चिमनी का पॉइंट लगेगा। ये हो गया मेन platform का। अगर इसी platform पे अगर आप मिक्सर वगैरह लग रख रहे हैं कुछ तो, तो फिर आप उसमें एक्स्ट्रा पॉइंट्स platform के ही ऊपर, जैसे कि जहाँ पे अपन वॉल डैडो टाइल्स टाइल्स लगाते हैं वहाँ पे आप पॉइंट्स ले सकते हैं। सर्विस काउंटर पे भी platform के जस्ट ऊपर एक्स्ट्रा पॉइंट्स आप रख सकते हैं टू ओवन के लिए या फिर और भी मिक्सर कुछ यूज़ करने के लिए, तो वहाँ पे ज़्यादा पॉइंट्स रखा जा सकता है। तो ये बहुत ही कॉमन है। इसके अलावा जैसे कुछ डिश वॉशर रखा जा रहा है आपके यहाँ पे, तो डिश वॉशर का भी पॉइंट हो सकता है, और बाकी तो स्पेशल डिज़ाइन के सिनेरियो है।
काउंटर टॉप के लिए कौन से स्टोन्स आप रिकमेंड करते हैं और कैसे तरीके के टाइल्स आप रिकमेंड खुद करते हैं kitchen में हो, क्या साइज़ हो, क्या तरीका हो, क्या टेक्सचर हो?
मैं आइडियली प्रीफर करता हूँ तीन तरह के पत्थर ही जो काउंटर टॉप के लिए यूज़ करते हैं मैक्सिमम। नेचुरल में ग्रेनाइट जो है वो नॉन पोरस है और ट्राइड एंड टेस्टेड है from several years, it is it works the best. Man made में uh, जो जी फाइव नैनो मटेरियल है जो ऑलमोस्ट मिल्क वाइट कलर का आता है प्योर, एंड विट्रीफाइड स्लैब्स हैं, ये दोनों मैन मेड मटेरियल्स काफ़ी सख्त होते हैं और काफ़ी आइडियल हैं kitchen के लिए। अ, बाकी आपका जो दूसरा सवाल था कि टाइल्स कैसे अपन चूज़ करें, सो अ, अभी ये तो कलर कॉम्बिनेशन की भी बात आ जाती है, बट अगर आपको टाइल्स का मटेरियल जानना है तो आप वैसे विट्रीफाइड भी जा सकते हैं, लेकिन विट्रीफाइड का सख्त होता है तो उसमें होल ड्रिल करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो कोई भी सिरामिक बेस्ड टाइल्स आप चूज़ कर सकते हैं, उसमें भी काफ़ी सारी वैरायटी है। वो कलर कॉम्बिनेशन आपको वो तो एक पूरा जब डिस्कस करेंगे तब कलर कॉम्बिनेशन की भी बात कर सकते हैं।
तो अ, ये जो kitchen में टाइल अ, काउंटर के ऊपर लगाते हैं, अगर पूरे kitchen में टाइल लगाना चाहिए कि नहीं?
वैसे तो काफ़ी आइडियल है kitchen में पूरे वॉल्स पे टाइल लगाना, क्योंकि क्या है ना उधर बहुत धुआँ वगैरह होता है, तेल के छींटे वगैरह उड़ते हैं, और उसके लिए क्या है फिर दीवारें इतनी गंदी हो जाती है कि उनको साफ़ करना बहुत ही मुश्किल है। अगर पूरे अगर आप वॉल्स पे टाइल लगा लेते हैं तो इट इज़ रियली गुड, आपको साफ़ करना मेंटेनेंस आसान हो गया आपके लिए। एंड सिर्फ ये ध्यान रखिएगा कि उसको थोड़ा सा अलग लीजिए, थोड़ा सिंपल लीजिएगा, क्योंकि क्वांटिटी अगर ज़्यादा है मात्रा में, अगर उसको बहुत ज़्यादा आप एम्फेसाइज या बहुत ही फोकस आने वाला टाइल ले रहे हो तो फिर kitchen दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। सो कोई भी प्लेन कलर ले लेंगे बाकी सब वॉल्स के लिए तो it works the best.
And kitchen के काउंटर के नीचे टाइल लगानी चाहिए?
Hundred percent, क्योंकि वहाँ पे क्या है कि कुछ सामान हम रखते हैं और सामान रखने वक्त कुछ भी तेल का भी सामान होता है या फिर प्लम्बिंग पॉइंट्स अपन कंसील करते हैं तो वहाँ से पानी आने का, लीकेज आने का भी चांसेस होते हैं वहाँ पे। लेकिन आप सादा टाइल्स लगा सकते हैं, प्लेन वाइट जो तीस रुपये की मिलती है वो भी आप वहाँ पे लगा सकते हैं, वहाँ पे कोई देखने वाला नहीं है, बट मेंटेन और साफ़ करने के लिए बहुत ही रिकमेंडेड है वो।
और सिविल में एक आखिरी सवाल पूछूँगा, जो काउंटर के नीचे की फ्लोरिंग है, वो थोड़ी अपलिफ्ट करने आइडियल है कि नहीं?
इस इसमें दो चीज़ें करते हैं, जनरली बिल्डर्स ही कर देते हैं ये। एक तो सिर्फ एक टाइल एक्स्ट्रा प्लेस कर देते हैं, यानी आठ एम एम ही जस्ट ऊपर रहेगा बाकी सब फ्लोरिंग के लेवल से। उससे भी एक तो पानी अंदर नहीं जाता है, उससे भी काम हो जाता है वैसे तो, अगर पानी का ही दिक्कत है तो। दूसरा, बहुत लोग क्या करते हैं बिल्डर्स के एक तीन इंच के ऊपर एक एक और स्लैब दे देते हैं, भले वो मार्बल का दें या कोई भी मटेरियल का दें। तो वो भी काफ़ी लोग क्या करते हैं कि नीचे से फिर झाड़ू मारना और क्लीन करना भी आसान होता है उस केस में, बट आपका जो बचा हुआ बैलेंस ट्रॉलीज के लिए जो हाइट बचती है वो फिर थोड़ी सी कम हो जाती है।
तो आपके हिसाब से आइडियल है कटिंग देना या नहीं?
स्कर्टिंग अगर आपका हाइट ऑफ जो platform है अगर आप खुद ही डिसाइड कर रहे हैं, खुद ही बना रहे हैं, तो फिर आप थोड़ा सा platform का हाइट बढ़ा लीजिए और थोड़ा सा ये नीचे का स्कर्टिंग भी ले लीजिए, होनी बहुत आइडियल है। लेकिन स्टोरेज क्या है कम हो जाए वो भी नहीं चलता है हमें इंडियन kitchen में। हम कभी कभार नीचे से ट्रॉलीज निकाल के साफ़ कर ही लेते हैं, तो नहीं भी किया तो भी कोई इशू नहीं है।
थैंक यू प्रवीण. इसके साथ हमारे सिविल के शायद सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं।
जी।
इसी के साथ सारे सिविल के डाउट्स हमारे होप सो क्लियर हो गए हैं। तो अगले वीडियो में हम मालूम करते हैं ऑप्टिमम यूज़ ऑफ स्टोरेज के बारे में, कैसे हम स्टोरेज ऑप्टिमम यूज़ किए रहे kitchen के अंदर।